हेलो दोस्तों, स्वागत है BHAKAT COMMUNICATION के एक और नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं bbmku means Binod Bihari Mahto Koylanchal university Dhanbad की ओर से ना दोस्तों pg admission 2024-26 के लिए जो है नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और ऑनलाइन लिंक भी जो है एक्टिवेट कर दिया गया है। तो इस वीडियो में हम लोग जानेंगे ना दोस्तों कि आप जो है अपने मोबाइल, कंप्यूटर, लैपटॉप के माध्यम से फॉर्म को कैसे भरेंगे। स्टेप बाय स्टेप में आप लोगों को जो है एक लाइव फॉर्म भर के दिखाने वाला हूँ। तो देखिए दोस्तों, जब आप chancellor portal वाले ऑफिशियल वेबसाइट पे आएंगे ना तो आपको जो है यहाँ पे bbmku means ये जो आप यहाँ पे क्लिक here का ऑप्शन देखेंगे तो आप जो है bbmku का ऑप्शन यहाँ पे है। 14 सितंबर से आपके ऑनलाइन चल रहा है और 9 अक्टूबर तक आपके जो है ऑनलाइन चलेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और फॉर्म को कैसे भरेंगे स्टेप बाय स्टेप प्रिंट तक आप लोगों को दिखा देते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप जो है ना गूगल पे आएंगे एंड गूगल पे लिखेंगे chancellor portal. तो दोस्तों आपको जो है ना सबसे पहले एक ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे दोस्तों आप जो है ना Jharkhand universities dot N I C dot in वाली जो ऑफिशियल वेबसाइट है आप इस पर आ गए हैं। आने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो अनाउंसमेंट है ना, यहाँ पे आपको जो है एक न्यूज़ एंड अपडेट का एक ऑप्शन दिखेगा एंड क्लिक here का एक ऑप्शन दिखेगा। आप इस पर क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पे पता चल जाएगा आपका जो bbmku pg admission है ना दोस्तों, और 14 सितंबर 2024 से लेकर 9 अक्टूबर 2024 तक आपके जो है ऑनलाइन फॉर्म चलने वाले हैं। तो दोस्तों अभी जो है कैसे ऑनलाइन फॉर्म को भरेंगे उस पर बात कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आप जो है ग्रेजुएशन के टाइम इसी वाली वेबसाइट से जो है ऑनलाइन आवेदन किए थे ना, तो आपको फिर भी दोस्तों एक न्यू रजिस्ट्रेशन यहाँ पे बना लेने होंगे। वो यूज़र नेम और वो पासवर्ड आपका नहीं चलने वाला है, आपको जो है न्यू एक अकाउंट बना लेने होंगे, ठीक है। तो do not have an account पे आप क्लिक करेंगे और दोस्तों ये जो रजिस्ट्रेशन वाला पेज है ना, इसमें आपको जो जो भी जानकारी मांगे जाएंगे आप फिलअप करेंगे। आप देखेंगे सबसे पहले आपको जो है आपका पूरा नाम फिलअप करना होगा जो कि सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग होना चाहिए, मतलब जो आपका जो ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट होगा उसके अकॉर्डिंग आपका नाम होना चाहिए। इसके बाद आप अपना ईमेल आईडी यहाँ पे फिलअप करेंगे, ठीक है। फिर दोस्तों आपको जो है ना एक यूज़र नेम यहाँ पे रखने के लिए बोला जाएगा। तो दोस्तों आप यूज़र नेम कैसे रखेंगे, ठीक है। मान लीजिए आपका नाम मोहन है तो कैपिटल आप कुछ भी मत यूज कीजिएगा, सिर्फ और सिर्फ स्मॉल यूज कीजिएगा। स्मॉल मोहन लिख दीजिएगा या फिर आपका जो भी नाम होगा वो आप लिख दीजिएगा। फिर आप जो है कुछ भी नंबर आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो इस प्रकार आप जो है अपना यूज़र नेम बना पाएंगे। इसके बाद दोस्तों आप जो है मोबाइल नंबर यहाँ पे इंटर करेंगे। इसके बाद आपको एक पासवर्ड बना लेने होंगे। पासवर्ड दोस्तों कैसा होना चाहिए ना, मान लीजिए आपका नाम मोहन है तो कैपिटल एम यूज कीजिएगा, इसके बाद ओ एच ए एन अभी यूज कीजिएगा, इसके बाद at the rate one two three three two one, इस प्रकार आपका पासवर्ड रहने वाला है। आप अपने अकॉर्डिंग इस प्रकार जो है आप अपना पासवर्ड बना लेंगे। इसके बाद दोस्तों ये जो कैप्चा है, कैप्चा का फिलअप करके जो है साइन अप पर क्लिक करेंगे। अभी दोस्तों नेक्स्ट पेज में ना आप जो भी मोबाइल नंबर यहाँ पे यूज किए थे उसमें एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे फिलअप करेंगे। अगर ओटीपी आने में कोई भी दिक्कतें हो रही है तो इस ओटीपी को भी आप जो है ओटीपी की जगह पर यूज करेंगे एंड वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करेंगे ना तो आपका जो अकाउंट है सक्सेसफुली जो है बन जाएगा। अभी दोस्तों आपको लॉगिन पेज में आना होगा, जो भी यूजर नेम आप यहाँ पे रखे थे, जो भी पासवर्ड आप यहाँ पे रखे थे उसको फिलअप करेंगे, कैप्चा फिलअप करके जो है लॉगिन here पे क्लिक करेंगे।
जैसे दोस्तों आप सक्सेसफुली लॉगिन करेंगे ना तो आपको जो है कुछ इस प्रकार का डैशबोर्ड दिखेगा, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे अपना यूज़र नेम, अपना ईमेल, अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे दिखेगा। इसके बाद दोस्तों आपको जो है ना एक एबीसी आईडी नंबर यहाँ पे इंटर करना होगा, जो कि अभी फिलहाल मैंडेटरी नहीं है, ये बाद में भी आप दे सकते हैं, ठीक है। तो इसको अभी हम लोग स्किप करते हैं, ये बाद आप लोग बाद में आप लोग जो है अपडेट कर लीजिएगा। और दोस्तों नीचे आएंगे ना, आपका जो कोर्स है ना उसको अभी सेट करना होगा। जैसे कि कोर्स में आप दोस्तों पोस्ट ग्रेजुएट चुनेंगे, अप्लाई ईयर में 2024 चुनेंगे, यूनिवर्सिटी में आप जिस भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं उसको चुनेंगे। जैसे कि मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप जो है Binod Bihari Mahto कोयलांचल यूनिवर्सिटी में एडमिशन कैसे लेंगे, तो आप जो है इस पर क्लिक करके सेट सेशन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों ऊपर आएंगे और फिल एडमिशन फॉर्म पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आप देखेंगे दोस्तों कुछ इस प्रकार का जो है आप लोगों को डिक्लेरेशन दिखेगा, इंस्ट्रक्शन दिखेगा, ठीक है। तो आप नीचे आएंगे, ये जो by clicking this button you are agreeing to the term and condition as selected started above, तो इस पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद आप देखेंगे दोस्तों आपको जो है अपना कोर्स को फिर से पोस्ट ग्रेजुएट चुनना होगा, मास्टर डिग्री, इसके बाद सबमिट पे क्लिक करना होगा। अभी आप देखेंगे दोस्तों आपको जो है कुछ इस प्रकार का इंस्ट्रक्शन दिखेगा, ठीक है। इसमें जो है फोटो एंड सिग्नेचर का जो भी साइज यहाँ पे मांगे गए हैं वो आपको यहाँ पे दिखाया गया है। तो मैं आप लोगों को बताऊंगा आगे कि फोटो एंड सिग्नेचर को कैसे अपलोड करेंगे, तो इसीलिए आप जो है इस पर ओके पे क्लिक करेंगे। अभी दोस्तों आपका जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है ना उसको आपको फिलअप करना होगा। जैसे कि दोस्तों full name of the student ये तो ऑटोमेटिक आ जाएगा, जैसे कि आप रजिस्ट्रेशन में भरे होंगे तो ये तो ऑटोमेटिक आ गया है, ठीक है। अभी दोस्तों आपका जो नाम है ना उसको हिंदी में भी यहाँ पे लिखना होगा, और हिंदी में लिखने के लिए दोस्तों आपको जो है एक यहाँ पे लिंक देखने को मिलेगा। आप इस पर क्लिक here पे क्लिक करेंगे ना तो आप जो है रिडायरेक्ट हो जाएंगे गूगल इनपुट डिवाइस पे, ठीक है। तो इसमें दोस्तों आप जो भी यहाँ पे लिखेंगे ना इंग्लिश में तो वहाँ पे जो है हिंदी में ऑटोमेटिक आ जाएगा। फिर दोस्तों आप जो है इसको कॉपी करेंगे, इधर आके जो है इसको पेस्ट कर देंगे, ठीक है। तो इस प्रकार दोस्तों आप जो है ना इंग्लिश टू हिंदी लिख पाएंगे। इसी प्रकार दोस्तों आप जो है पिताजी का नाम यहाँ पे इंटर करेंगे, इस प्रकार पिताजी का नाम जो है आप यहाँ पे हिंदी में लिखेंगे, माताजी का नाम यहाँ पे इंटर करेंगे, माताजी का नाम आप यहाँ पे हिंदी में लिखेंगे। इस प्रकार डेट ऑफ बर्थ में सबसे पहले दोस्तों आपको जो है ना डेट चुनना होगा, ठीक है। डेट के बाद दोस्तों मंथ चुनेंगे, उसके बाद ईयर चुनेंगे, इसके बाद जेंडर आप चुनेंगे, ब्लड ग्रुप चुनेंगे, मैरिड अनमेरिड है वो आपको यहाँ पे बताने होंगे, रिलीजन्स कौन से हैं वो आपको बताने होंगे। ये जो आईडी कार्ड टाइप है ना दोस्तों इसमें आपको जो है अदर्स चुनना होगा, ठीक है, और इसमें आधार कार्ड आपको देना होगा। इसके बाद दोस्तों आधार का जो भी नंबर रहेगा वो आप यहाँ पे दे देंगे। मैं यहाँ पे कुछ भी फिलअप कर रहा हूँ, आप जो है अपना एक्चुअल जानकारी यहाँ पे फिलअप करेंगे। और दोस्तों ये जो आईडी टाइप कार्ड है ना आप कुछ भी दे सकते हैं। मैं आप लोगों को आधार कार्ड ही इसीलिए बताया हूँ क्योंकि बहुत सारे लोगों को जो है आधार कार्ड देने में कोई दिक्कत नहीं होता है। इसके बाद आइडेंटिफिकेशन मार्क मतलब आपका मोलन फेस है या फिर कट मार्क है वो आप यहाँ पे मेंशन कर देंगे। इसके बाद ये जो है ना दोस्तों नेशनलिटी, इसमें आप इंडियन ही लिख दीजिएगा। Are you N R I में आप जो है यहाँ पे एन आर आई कर दीजिएगा, इसमें नो ही कर दीजिएगा। इसके बाद दोस्तों आपको रिजर्वेशन डिटेल सेक्शन में आपको क्या क्या फिलअप करना है, जैसे कि सबसे पहले आपको यहाँ पे बताया जा रहा है कि do you have domicile of Jharkhand.
देखिए दोस्तों, अगर आप जो है ना झारखंड से हैं तो येस करेंगे और अगर आप अदर स्टेट से हैं तो नो करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे उसके बाद कास्ट कैटेगरी आपको बताना होगा कि आप जो है एससी हैं, एसटी हैं, ओबीसी हैं, जिस भी कास्ट कैटेगरी से होंगे उसको चूज़ करेंगे। बीपीएल कार्ड धारक है वो आपको यहाँ पे बताने होंगे। अगर आप लोग विकलांग है तो वो आप यहाँ पे दे देंगे। कश्मीर माइग्रेंट है तो येस नो आप अपने अकॉर्डिंग कर दीजिएगा। इसके बाद दोस्तों वेटेज डिटेल सेक्शन, इसमें दोस्तों आपको जो है एनसीसी है कि नहीं वो आपको यहाँ पे बताने होंगे। एनएसएस वॉलंटियर है वो आपको बताने होंगे, ठीक है। इसके बाद एक्स्ट्रा सर्कुलर एक्टिविटी है या नहीं है वो आपको बताने होंगे। एक्स सर्विसमैन है या नहीं है वो आपको यहाँ पे बताने होंगे। रेंज एंड रोवर है कि नहीं वो आपको बताने होंगे। और ये जो ऑप्शन है ना दोस्तों, आप अगर देखिए कोई भी कॉलेज में या फिर यूनिवर्सिटी में जो है teaching and non teaching staff है तो वो अपने अकॉर्डिंग आप कर दीजिएगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आप आ जाएंगे परमानेंट एड्रेस सेक्शन में। इसमें दोस्तों आपको क्या क्या बताना होगा, जैसे कि आपका विलेज यहाँ पे मेंशन करना होगा, पोस्ट ऑफिस यहाँ पे मेंशन करना होगा, पुलिस स्टेशन आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा। देखिए दोस्तों आपको जो है किस प्रकार एड्रेस भरना है, जैसे कि आप विलेज लिख दिए, ठीक है। विलेज के बाद दोस्तों आप स्पेस देंगे, इसके बाद विलेज का नाम लिख देंगे। फिर दोस्तों आप जो है ना फिर से एक स्पेस देंगे, फिर पोस्ट ऑफिस लिख देंगे, फिर स्पेस देंगे, फिर पोस्ट ऑफिस का नाम लिख देंगे, फिर पुलिस स्टेशन आप यहाँ पे लिख के स्पेस करके ये सब आप कर लीजिएगा, ठीक है। सिटी नेम में आप दोस्तों क्या देंगे, आप जो है अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम दे दीजिएगा, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट होगा वो आप यहाँ पे चूज़ कर देंगे। इसके बाद दोस्तों स्टेट नेम आपका जो होगा वो आप दे देंगे, जो भी डिस्ट्रिक्ट रहेगा वो आप फिर से आप दे देंगे, पिन कोड जो रहेगा दोस्तों वो आप यहाँ पे मेंशन कर देंगे। इसके बाद दोस्तों आपका जो प्रेजेंट एड्रेस है एंड परमानेंट एड्रेस सेम है, तो आप जो इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपका जो एड्रेस है वो कॉपी पेस्ट हो जाएगा, ठीक है। अभी दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं फोटो एंड सिग्नेचर को कैसे अपलोड करेंगे। तो दोस्तों मैं यहाँ पे फोटो अपलोड करूंगा ना तो इस प्रकार का ऑप्शन दिखेगा, ठीक है। तो आप जो है इसको सेट करके क्रॉप पे क्लिक करेंगे तो फोटो अपलोड हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपको ये ध्यान रखना होगा कि आपको फाइल साइज होगा दस के बी से लेकर सौ के बी होगा, बाकी जो भी साइज मांगे गए हैं ऑटोमेटिक वो ले लेगा। फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करने के बाद दोस्तों आप ये जो सेवन पर्सनल डिटेल्स है ना इस पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आप जो है ना ये जो सेक्शन है एकेडमिक इन्फॉर्मेशन, इस पर आपको आ जाने होंगे। इसमें दोस्तों आपको जो अपना ग्रेजुएशन का डिटेल्स देना होगा, ठीक है। तो इसमें आप दोस्तों सबसे पहले चुनेंगे have you register with any state university in Jharkhand state. देखिए दोस्तों अगर आप जो है ग्रेजुएशन या फिर कोई भी दूसरा कोर्स जो है झारखंड के किसी भी यूनिवर्सिटी में किए हैं तो उसको आप चुनेंगे, ठीक है। जिस भी यूनिवर्सिटी में किया है उसको आप चुनेंगे। इसके बाद दोस्तों आप जो है ना लास्ट पास्ट कॉलेज डिटेल्स आप यहाँ पे देंगे। आप जो है ना लास्ट में क्या पास किए थे वो आप स्टेट यहाँ पे चुनेंगे। इसके बाद दोस्तों उस स्टेट का डिस्ट्रिक्ट आप चुनेंगे, है ना, जिस भी स्टेट जो आप किए थे। इसके बाद दोस्तों सेशन आप यहाँ पे देंगे, जो भी सेशन आपका था, मान लीजिए आपका 2020 से लेके 2023 सेशन था तो आप यहाँ पे दे देंगे। इसके बाद रजिस्ट्रेशन नंबर आपका क्या होगा वो आप यहाँ पे दे देंगे। मैं यहाँ पे कुछ भी जानकारी दे दे रहा हूँ तो आप जो है अपना एक्चुअल जानकारी यहाँ पे दीजिएगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपका जो रजिस्ट्रेशन ईयर होगा वो आप यहाँ पे दे देंगे। इसके बाद नीचे आएंगे लास्ट पास्ट एग्जामिनेशन, मतलब आप जो है लास्ट में क्या पास किए थे, BSc honours, BSc general, BSc vocational, तो आप जो भी किए थे उसको आप यहाँ पे चूज़ करेंगे। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे ना सब्जेक्ट का नाम देंगे। सब्जेक्ट का मतलब का क्या नाम बोले दोस्तों, ये आपका ऑनर्स देना होगा, जिस भी ऑनर्स में आप जो है अपना ग्रेजुएशन किए हैं और वो जो सब्जेक्ट है, जो भी ऑनर्स आप रखे थे उसका सब्जेक्ट का फुल मार्क्स क्या था वो आप यहाँ पे दे देंगे। वो आप अपने मार्कशीट के अकॉर्डिंग दे दीजिएगा कि आपका जो सब्जेक्ट में फुल मार्क्स क्या था, ओवरऑल नहीं मांगा जा रहा है, इसमें सिर्फ और सिर्फ सब्जेक्ट का मांगा जा रहा है। इसके बाद दोस्तों आपका कितना था वो आप यहाँ पे दे देंगे, परसेंटेज जो है ऑटोमेटिक आ जाएगा। इसके बाद कोर्स का क्या मीडियम था वो आप दे देंगे, पासिंग ईयर क्या था वो आप यहाँ पे दे देंगे, कोर्स का टाइप क्या था वो आप दे देंगे, डिवीजन क्या था दोस्तों वो आप यहाँ पे दे देंगे। इसके बाद दोस्तों ओवरऑल मार्क्स सिक्योर, मतलब अभी क्या दोस्तों, अभी सब सब्जेक्ट मिला के जितने भी सब्सिडरी पेपर होते हैं, जितने भी सब कुछ मिला के आपका फाइनल में जो परसेंटेज बनता है वो कितना है वो आपको यहाँ पे बताने होंगे। और अगर आपका सीजीपीए है तो सीजीपीए दे देंगे यहाँ पे, ठीक है। और दोस्तों अगर आप सीयूटी दी है तो येस करेंगे और सीयूटी का मार्क्स वगैरह आप यहाँ पे फिलअप करें। तो मैं यहाँ पे बिना सीयूटी का फिलअप करके जा करके आप लोगों को दिखा रहा हूँ और सेव एकेडमिक इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करूँगा। इसके बाद दोस्तों आप जो है इस वाले पेज पे आ जाएंगे। अभी दोस्तों आपको सिलेक्ट यूनिवर्सिटी में Binod Bihari Mahto कोयलांचल ही मिलेगा, क्योंकि दोस्तों मैं इसी का ही एडमिशन करके दिखा रहा हूँ। इसके बाद दोस्तों जितने भी कॉलेज होंगे ना दोस्तों वो आपको यहाँ पे दिखेंगे। इसके बाद आपको जो है ना ये सिलेक्ट डिसिप्लिन में मेन ही चुनना आएगा होगा। इसके बाद दोस्तों सिलेक्ट स्ट्रीम में आप जो है master of science, master of arts, ये अपने अकॉर्डिंग आप चुन लीजिएगा। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे जो भी आपका रहेगा ना दोस्तों, जो भी मतलब आपका, इसके बाद देखेंगे दोस्तों आपका जो भी यहाँ पे रहेगा ना, जो भी सब्जेक्ट रहेगा वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। फिर आप दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे, ऐड डिसिप्लिन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों आपको फिर से जो है डिटेल्स दिखाई जाएंगे, सेव एंड वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपका सब डिटेल्स यहाँ पे दिख जाएगा, आप जो है पर्सनल डिटेल्स ये सब आप टिक कर देंगे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों नीचे आएंगे, कंफर्म एंड सबमिट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों नीचे आएंगे ना तो आपको जो है यहाँ पे पे नाउ का ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर क्लिक करके जो है सौ रुपये का जो है चालान आप यहाँ से काट देंगे। तो प्रोसीड पे जैसे ही क्लिक करेंगे ना, आप जो है इस माध्यम से पेमेंट करेंगे, आरटीजीएस या फिर net banking, debit card, credit card, UPI के माध्यम से आप जो है पेमेंट कर देंगे। तो दोस्तों इस प्रकार जो है आप chancellor portal के माध्यम से जो है ना ये bbmku का एडमिशन ले सकते हैं। पूरा पूरी प्रोसेस मैं इस वीडियो में आप लोगों को बता दिया हूँ। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा दोस्तों तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों को शेयर कीजिएगा, चैनल पर नहीं होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।